मुख्यमंत्री Nitish कुमार अपनी नई यात्रा पर निकलने जा रहे हैं। उनकी नई यात्रा का नाम सरकार ने तय किया और समाधान यात्रा Nitish की नई यात्रा होगी। बहरहाल इस यात्रा को लेकर जो तैयारियाँ हैं वो सरकार ने कर ली है और 4 जनवरी से पश्चिम चंपारण से सीएम Nitish की जो नई यात्रा है उसकी शुरुआत होगी। लेकिन जो तैयारी सरकार ने की है, जो शेड्यूल Nitish कुमार का है, उससे ये सवाल खड़ा होता है कि क्या सीएम Nitish को आम लोगों से या यूँ कहें तो पब्लिक से डर लगने लगा है, क्योंकि Nitish कुमार का जो यात्रा का शेड्यूल जारी किया गया है उसमें न तो कोई जनसभा है और न ही कहीं भी आम लोगों से मुलाकात करने का जिक्र। दरअसल बिहार सरकार के कैबिनेट विभाग द्वारा जारी पत्र के मुताबिक Nitish कुमार 4 जनवरी से लेकर 7 फरवरी तक राज्य में समाधान यात्रा पर निकलेंगे। इस सरकारी पत्र में ये भी बताया गया है कि Nitish कुमार अपनी समाधान यात्रा के तहत तीन काम करेंगे। वे सरकारी योजना से संबंधित क्षेत्र भ्रमण करेंगे, उसके बाद चिन्हित यानी सेलेक्टेड समूहों के साथ बैठक करेंगे और फिर सरकारी अधिकारियों के साथ जिला स्तरीय समीक्षा बैठक होगी। Nitish कुमार की समाधान यात्रा का सामान्य अर्थ ये निकलता है कि वे लोगों की समस्याओं का समाधान करेंगे, लेकिन पूरी यात्रा में वो आम लोगों से कोई बात मुलाकात ही नहीं करेंगे। सरकारी पत्र के मुताबिक Nitish कुमार का आम लोगों से मुलाकात कोई के लिए कोई कार्यक्रम नहीं है। हाँ, हर एक जिले के जिलाधिकारी को ये खास तौर पर कहा गया है कि वे सुरक्षा और दूसरी व्यवस्थाओं का इंतजाम करें। यानी बिहार के मुख्यमंत्री सैकड़ों पुलिसकर्मियों की कड़ी सुरक्षा व्यवस्था में उन सरकारी काम को देखने जाएँगे जिसकी जानकारी पहले से ही प्रशासन को होगी। प्रशासनिक और पुलिस घेरे में वे उस काम को देखेंगे। उसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री चिन्हित समूहों के साथ बैठक करेंगे, वैसे समूह जिन्हें स्थानीय प्रशासन या सरकार ने सेलेक्ट किया हो। आखिर में सरकारी अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक होगी। इस बैठक में जिले से लेकर पटना तक के सरकारी अधिकारी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री जिस जिले में जाएँगे वहां के प्रभारी मंत्री और उस जिले के निवासी मंत्री को बैठक में आने का न्योता दिया जाएगा। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि स्थानीय सांसद या फिर विधायक हों या विधान पार्षद, इनमें से किसी को भी समाधान यात्रा में सीएम Nitish ने न्योता नहीं दिया है। राज्य सरकार ने यात्रा को लेकर जो पत्र निकाला है उसके मुताबिक मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक में स्थानीय सांसद, स्थानीय विधायक और विधान पार्षद स्वेच्छा से भाग ले सकेंगे, मतलब उन्हें कोई न्योता नहीं दिया जाएगा। खास बात यह भी है कि स्थानीय सांसद, विधायक या विधान पार्षद अगर कोई मुद्दा उठाएँगे तो उसका नोटिस भी नहीं लिया जाएगा। सरकार ने अपने पत्र में साफ कर दिया है कि मुख्यमंत्री उन्हीं बिंदुओं पर समीक्षा करेंगे जो पहले से निर्धारित होंगे। बता दें आपको कि Nitish की समाधान यात्रा 4 जनवरी से 7 फरवरी तक चलेगी।
किस दिन वे किस जिले में जाएंगे हम आपको बताते हैं। चार जनवरी पश्चिम चंपारण में समाधान यात्रा वाल्मीकि नगर में और रात्रि विश्राम वाल्मीकि नगर में ही होगा। बात की जाए तो पाँच जनवरी को पश्चिम चंपारण में समाधान यात्रा तो सीतामढ़ी में रात्रि विश्राम किया जाएगा। तो निश्चित तौर पर जो शेड्यूल सीएम Nitish का जारी हुआ है उसमें कहीं भी सीएम Nitish जनसभा या फिर आम लोगों से मुलाकात नहीं करेंगे और यही सवाल खड़ा होता है कि आखिर समाधान Nitish कुमार किस चीज़ का करने जा रहे हैं अपने इस यात्रा से। तमाम राजनीतिक गलियारों से जुड़ी हर एक खबर आपको First Bihar पे मिलेंगी। बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ। धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.